नमस्कार साथियों, मैं मनीष कुमार आप सभी का इस bihar board की स्पेशल क्लासेस में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम लोग पढ़ रहे थे अर्थशास्त्र और अर्थशास्त्र का अध्याय-2, rajya avn rashtra ki aay। ठीक है, rajya avn rashtra ki aay, स्टेट एंड national income हम लोग पढ़ रहे थे, उसका लेक्चर नंबर 1 हम लोग कर चुके हैं और आज है हमारा लेक्चर नंबर 2। इस लेक्चर में, इस कंटेंट में आज हम लोग क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले वो देख लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय आय ऐतिहासिक परिवेश, मतलब राष्ट्रीय आय की शुरुआत किस प्रकार से हुई, कौन से ऐसे महापुरुष थे जिन्होंने सबसे पहली बार राष्ट्रीय आय की गणना करी, ब्रिटिशर्स का क्या योगदान रहा और आने वाली जो सरकारें हैं उनका क्या योगदान रहा, वो सभी हम लोग जानेंगे। प्रति व्यक्ति आय या पर कैपिटा इनकम जिसे कहा जाता है, ये क्या होती है और किस प्रकार से ये लोगों के जीवन स्तर पर प्रभाव डालती है वो भी जानेंगे। राष्ट्रीय आय की गणना कैसे होती है और जब हम ये गणना करते हैं, ये काउंटिंग जब हम लोग करते हैं या सेंसस जिसे कहा जाता है वो करते हैं, तो उसमें क्या-क्या कठिनाइयां आती हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, वो भी आज के लेक्चर में जानेंगे। और विकास में राष्ट्रीय प्रति व्यक्ति आय का योगदान क्या है, मतलब ओवरऑल सिर्फ इतनी सी बात है कि आय, इनकम का क्या योगदान है, राष्ट्रीय विकास में इनकम का क्या योगदान है, यह हम आज के लेक्चर में जानेंगे। और इसी के साथ जो हमारा चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा, फिर जो बाकी रहेगी वो एक्सरसाइज रहेगी जो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। भारत का राष्ट्रीय आय ऐतिहासिक परिवेश। सबसे पहले बात कर रहे हैं सन 1868 ईस्वी की। 1868 ईस्वी का मतलब ये वो टाइम पीरियड चल रहा है जब हम अंग्रेजों के गुलाम हैं। देखिए, अंग्रेजों ने राष्ट्रीय आय की गणना को लेकर के कोई बहुत बड़ा महत्वपूर्ण काम भारत में नहीं करा है। हम लोग ये भी देखते हैं कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ आर्थिक आधारों पर तो शोषण ही भारत का करा है। तो 1868 ईस्वी में सबसे पहले दादा भाई नेरोजी, इन्हें grand old man of India भी कहा जाता है। तो सबसे पहले 1868 ईस्वी में किसने बताया? दादा भाई नेरोजी ने बताया। ये कौन है? दादा भाई नेरोजी हैं। अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India किस में बताया? अगर आपसे सवाल पूछ लिया जाए भाई कौन सी किताब में दादा भाई नेरोजी ने सबसे पहले राष्ट्रीय आय की बात करी है, तो कौन सी में करी है? Poverty and un British rule in India. इन्होंने एक बहुत अच्छा सिद्धांत भी दिया था, वो ये कहते थे कि जो ब्रिटिशर्स है वो जो भारत की पूरी धन दौलत संपदा है वो कहाँ लेकर के जा रहे हैं? यूरोप लेकर के जा रहे हैं। उसे कहा जाता है ड्रेन वेल्थ टू यूरोप। ठीक है, तो जो पूरा जो वेल्थ है, जो पूरी भारत की धन संपदा है वो कहाँ ले गए हैं? ये लोग यूरोप ले गए हैं, इंग्लैंड वो लेकर के चले गए। और इसी किताब में वो ये बात रखते हैं। प्रति व्यक्ति वार्षिक आय 20 रुपए बताया। देखिए 1868 में, 1868 में हर एक इंसान की जो वार्षिक आय, पूरे साल की जो इनकम है वो 20 रुपए बताया है। और ये जो 20 का नोट है वो आज का है, पर आज के समय में तो 20 की छोड़िए 2000 की कोई वैल्यू नहीं है, पर उस समय में 1868 में 20 रुपए बहुत होते थे। अगर कोई इंसान पूरे वार्षिक आय तो बहुत बड़ी बात है, प्रति व्यक्ति आय में अगर उसकी 20 रुपए पूरे वार्षिक है तो बहुत अच्छी बात है। तो इन्होंने जो है 20 रुपए बताए। तो जब सबसे पहले शुरुआत हुई है राष्ट्रीय आय की, वो किसने करी है? दादा भाई नेहरू जी ने करी है। इन्हें grand old man of India भी कहा जाता है। ये बात भी आप अपने नोट्स में लिख लीजिए।
इसके बाद अनेक विद्वानों ने व्यक्तिगत रूप से भारत की राष्ट्रीय आय तथा प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाया। तो फिर अलग-अलग विद्वान आए, ठीक है। जरूरत होती है कि किसी चीज की शुरुआत करने की, अगर आप शुरुआत कर देते हैं ना तो फिर उस पर धीरे-धीरे और रिसर्च होकर के वो और बेहतरीन बनता जाता है। तो शुरुआत दादा भाई नेहरू जी ने कर दी, नाम में ही दादा है, नाम में ही दादा है, तो दादा भाई नेहरू जी ने शुरुआत कर दी। उसके बाद अनेक विद्वान आए, विद्वानों का मतलब होता है जो ज्ञानी होते हैं, इंटेलिजेंट होते हैं, वो लोग आए, उन्होंने व्यक्तिगत रूप से अपने इंडिविजुअल लेवल पर भारत की राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाया। देखिए मेरे पास डाउट ग्रुप में कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, वो लोग नाम लिखा हुआ रहता है प्रोफेसर डैश, अब ये पूछते सर ये क्या है? अरे यार इंसान का नाम है, आप लोग इतने भी कैसे कंफ्यूज हो सकते हो, आपको इंसान का नाम नहीं समझ में आ रहा हो। और अगर आपके पास एक वर्ड लिखा हुआ आता है अर्थशास्त्री, अर्थशास्त्री को इंग्लिश में कहते हैं इकोनॉमिस्ट। इकोनॉमिस्ट वो है जिन्होंने economics की बहुत पढ़ाई करी है और अब economics पे अपने विचार रखते हैं कि भाई अगर ये चीज होती है, महंगाई बढ़ रही है तो क्यों बढ़ रही है, आय घट रही है तो इनकम घट रही है तो क्यों घट रही है, वो अर्थशास्त्री कहलाते हैं, ठीक है। जिन्होंने स्टडी ऑफ economics, economics की पढ़ाई कर रखी है वो इकोनॉमिस्ट या अर्थशास्त्री कहलाते हैं। तो नाम लिखा होता है अर्थशास्त्री प्रोफेसर किनीज, ठीक है, इस प्रकार से। तो आप ये मत पूछा प्रोफेसर किनीज क्या है, क्या है, इंसान है जैसे आप और हम है, ओके। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री देख लीजिए आगे, अब अर्थशास्त्री economist doctor V K R V Rao के द्वारा 1925-29 के बीच में भारत का राष्ट्रीय आय का आंकड़ा सर्वाधिक प्रचलित था। तो सबसे ज्यादा प्रचलित, सबसे ज्यादा फेमस अगर किसी का आंकड़ा है तो doctor V K R V Rao द्वारा दिया हुआ है, जो 1925 से 1929 के बीच में दिया है। यह समय भी अंग्रेजों के समय का ही है, ओके। एक टाइमलाइन अब हम लोगों को पढ़नी है। देखिए अगर आप कहीं पे फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करते हैं, आप कहीं पे एरो बना करके किसी चीज को एक्सप्लेन करते हैं कॉपी में, तो ही आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, क्योंकि आपका रिप्रेजेंटेशन, आपका प्रतिनिधित्व कौन कर रही है, आपकी कॉपी एग्जाम में कर रही है। तो इसी प्रकार से देखिएगा अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी, देखिए सबसे पहले तो अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में दादा भाई नेहरू जी ने कर दिया, 1925-29 में doctor V K R V Rao के साथ बात हो गई। अब आ जाओ अगस्त उन्नीस सौ उनचास की, भारत सरकार ने राष्ट्रीय आय समिति प्रोफेसर पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में एक समिति बनाई, एक कमेटी बनाई। कब बनाई? अगस्त उन्नीस सौ उनचास में, मतलब आजादी के बाद। तो एक समिति बनाई राष्ट्रीय आय समिति, ठीक है, नेशनल इनकम कमेटी बनाई, और उसके अध्यक्ष कौन थे? प्रोफेसर पीसी महालनोबिस। ये एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री थे और हमारी जो शुरुआत की पंचवर्षीय योजनाएं आती हैं उसका प्रारूप, उसका पूरा सिस्टम तैयार करने में इनका एक बहुत बड़ा योगदान रहता है। अब ये जो समिति बनाई, राष्ट्रीय आय समिति बनाई, इसका उद्देश्य क्या था, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? भारत की राष्ट्रीय आय के संबंध में अनुमान लगाना कि भाई जो भारत की राष्ट्रीय आय है, national income है, ये क्या होती है, कैसे पता लगाया जा सकता है, कितनी है, कितनी कम है, कितनी ज्यादा है, इसका अनुमान लगाने के लिए क्या है, ये कमेटी बनाई गई थी। अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में समिति ने अपनी प्रथम रिपोर्ट प्रस्तुत की। देखिए उन्नीस सौ उनचास में बनाया है और उन्नीस सौ इक्यावन में उन्होंने अपनी पहली रिपोर्ट सरकार के पास पेश कर दी कि देखिए सर ये ये national income होती है और हमारी इतनी है और इतनी कम है और इतनी ज्यादा है। इसमें सन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास के लिए कुल राष्ट्रीय आय 8,650 करोड़ रुपए तथा प्रति व्यक्ति आय दो रुपए, दो सौ छियालीस दशमलव नौ रुपए है। मतलब आप यहाँ तक ये मान सकते हैं कि ओवरऑल में अगर राउंड फिगर में लेंगे तो दो सौ सैंतालीस रुपए ये बता रहे हैं। और कौन से साल की है? 1948 से उन्नीस सौ उनचास के बीच की। उन्नीस सौ उनचास में समिति बिठाई गई, तो ये पिछले साल के हिसाब से तो अनुमान लगाएंगे ना कि हाँ भाई लोगों का इतना इतना लोगों ने कमाया है। तो 1948 से उन्नीस सौ उनचास के बीच इस साल में इन्होंने कितनी बताई है? 8,650 करोड़। ये तो पूरे भारत की इनकम है, ये पूरे भारत की इनकम है। मतलब टोटल जितने भी लोग हैं सारा मिलकर के कितना कमा रहे हैं? 8,650 करोड़ रुपए कमा रहे हैं। और एक एक इंडिविजुअल प्रति व्यक्ति आय कितनी बताइए? दो सौ छियालीस दशमलव नौ, या ओवरऑल राउंड फिगर में आप लिखेंगे तो दो सौ सैंतालीस रुपए। दादा भाई नेहरू जी ने अठारह सौ अड़सठ में कितनी बताई? 20 रुपए बताई, और ये दो सौ सैंतालीस तक आ चुके हैं। ठीक है, समय काफी समय भी हो गया, 100 साल के करीबन का समय हो गया। सन उन्नीस सौ चौवन के बाद, यह अभी उसी में हम लाइन में चलते जा रहे हैं, एरो बना करके आप लिखते जाइएगा। सन उन्नीस सौ चौवन के बाद सरकार ने केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना करी। अब यह सवाल अगर आपके पास आता है सीएसओ की स्थापना कब होती है, तो उन्नीस सौ चौवन में करी गई है। उद्देश्य, सीएसओ का उद्देश्य क्या है कि भाई जो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन स्थापित किया गया उसका उद्देश्य क्या है? राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का संकलन करने के लिए। संकलन का मतलब होता है इकट्ठा करने के लिए, उन्हें ढूंढने के लिए और उन्हें ज्वाइंट कर करके पूरे सरकार के सामने एक प्रस्तुत रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए इसका करा गया। अब राष्ट्रीय आय के आंकड़ों का संकलन, जो भी आंकड़े आएंगे उनका इकट्ठा करने का काम किसका है? सीएसओ का है। और देखिए हर बार तो हम कमेटी बना नहीं सकते भाई, एक तो किसी ना किसी डिपार्टमेंट को जिम्मेदारी देनी पड़ेगी ना कि हमारे राष्ट्रीय आय का पता लगाए, तो इसलिए ये डिपार्टमेंट में सेटअप करा गया। यह संस्था नियमित रूप से, नियमित रेगुलरली राष्ट्रीय आय के आंकड़े प्रकाशित करती है। तो राष्ट्रीय आय के क्या है, आंकड़े प्रकाशित कर देती है। भाई हमारी इतनी राष्ट्रीय आय है, हमें प्राथमिक क्षेत्र से इतना मिला है, द्वितीयक क्षेत्र से इतना, तृतीयक क्षेत्र से इतना। राष्ट्रीय आय के सर्जन में अर्थव्यवस्था के तीनों क्षेत्रों का विशेष योगदान होता है। तो राष्ट्रीय आय के सर्जन, सर्जन का मतलब होता है क्रिएशन, ठीक है। तो राष्ट्रीय आय जो है वो बन रही है, मतलब जो भी पैसा आ रहा है उसमें तीनों लोगों का, तीनों क्षेत्रों का क्या है, योगदान है, चाहे वो प्राथमिक हो, चाहे द्वितीयक हो, चाहे तृतीयक क्षेत्र हो। तो ये क्या था, ये हमारे भारत में राष्ट्रीय आय का जो एक ऐतिहासिक परिवेश था वो पूरा है। कहां दादा भाई नेहरू जी से हमने शुरुआत करी और सीएसओ पर ला करके खत्म करी है। अठारह सौ अड़सठ, उन्नीस सौ पच्चीस, उन्नीस सौ उनतीस तक का दौर, और फिर उसके बाद हमारा पीसी महालनोबिस की कमेटी का आना उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में, फिर उन्नीस सौ चौवन में सीएसओ का आना। ये पूरी एक टाइमलाइन है, इस टाइमलाइन को आप लोगों को एक्सप्लेन करेंगे। अगर ये क्वेश्चन आता है तो 5 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और आपको इसी प्रकार से फ्लो चार्ट बना करके, एरो बना बना करके आप लोगों को इसको एक्सप्लेन करना है, तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम। प्रति व्यक्ति आय जैसे आप लोगों को नाम से ही पता चल रहा है, प्रति मतलब पर, और व्यक्ति का मतलब क्या होता है, पर्सन। पर पर्सन की इनकम पूछ रहा है, एक एक इंसान की इनकम, मेरी इनकम कितनी है, आपकी इनकम कितनी है, दूसरों की इनकम कितनी है, तो पर पर्सन की इनकम, प्रति व्यक्ति आय। और हम ये बात लास्ट के लेक्चर में भी जान चुके हैं, आय है, इनकम है, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मापदंड है किसी इंसान के विकास को देखने के लिए। अगर मैं महीने के दस हजार कमा रहा हूं और कोई दूसरा पर्सन महीने के एक लाख कमा रहा है, हमारे जीवन स्तर में ही आपको बहुत बड़ा फर्क देखने को मिलेगा। मेरे कपड़ों में उसके कपड़ों में आपको बहुत बड़ा अंतर देखने को मिलेगा। मेरे जीवन को जीने में और उसके जीवन को जीने में बहुत बड़ा अंतर देखने को मिलेगा। तो जो आय है, जो इनकम है, क्योंकि हम हमारे पास पैसा आता है और लास्ट लेक्चर में हमने कीनिस की बात करी थी, पैसे से हम लोग सिर्फ दो ही काम कर सकते हैं, या तो उसका उपभोग कर सकते हैं या हम उसे बचा सकते हैं। और अगर हमारे पास इनकम कम होगी, पैसा कम होगा, तो हम सिर्फ और सिर्फ वो पैसा सारा का सारा उपभोग पर ही चला जाएगा, बचा तो पाएंगे नहीं, बचा तो पाएंगे नहीं। तो हमारी इनकम क्या है? हमारी इनकम एक हमारा मापदंड है कि हम कितने विकसित हैं और हम कितने अविकसित हैं, ये दर्शाने के लिए। तो प्रति व्यक्ति आय, हम हमेशा ये चाहते हैं कि क्या होनी चाहिए, आय ज्यादा होनी चाहिए। आय ज्यादा होगी तभी क्या होगा, इंसान का जो जीवन स्तर है वो बेहतरीन हो पाएगा, जीवन स्तर है वो बेहतरीन हो पाएगा। आज जो लोग दिन के सौ रुपये कमाते हैं ना, वो बेचारे दो रुपये, दो रुपये किलो वाले चावल खाते हैं, तीन रुपये किलो वाले गेहूं खाते हैं, ठीक है, राशन पे से जो तेल मिलता है वो तेल लेकर के आते हैं। उनके जीवन में और एक आज हम जो जीवन जी रहे हैं, जो मध्य क्लास, जो मध्यम वर्ग के लोग हैं, जो जीवन जी रहे हैं, भाई हम एटलीस्ट हम ना तो खराब क्वालिटी का खाना खा रहे हैं, ना हम ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का, तो हमारा जीवन बहुत बेहतरीन तक है। और फिर इसके बाद एक जो बहुत ही अमीर वर्ग के लोग हैं, उनका जीवन बहुत बेहतरीन है। ये सब जीवन स्तर के और जो डिपेंड करता है वो किस पे डिपेंड करता है, आय पे डिपेंड करता है। और आय हमारी क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए, इनकम हमारी है वो बढ़नी चाहिए। अब इनकम हमारी कब बढ़ेगी, जब हम कहीं पर उत्पादन, हम वस्तुओं का क्या करेंगे, उत्पादन बढ़ाएंगे। और उत्पादन बढ़ाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो उद्योग है वो उद्योग हम लोगों को लगाने पड़ेंगे। और अगर हम लोगों ने उद्योग बढ़ाए हैं तो क्या होगा, रोजगार बढ़ेगा लोगों के लिए, लोगों के लिए रोजगार बढ़ेगा। और रोजगार बढ़ रहा मतलब लोगों को अच्छी आय मिल रही है। एक अच्छी आय एक अच्छा जीवन स्तर दर्शाती है। परंतु समस्या यहाँ पर क्या है, अगर भारत के परिवेश में मैं बात करूं, अगर भारत के पर्सपेक्टिव में मैं बात करता हूं, तो समस्या क्या है? समस्या यह है कि भारत की जो जनसंख्या है वो निरंतर ही बढ़ती जा रही है, लगातार भारत की जनसंख्या बढ़ती जा रही है। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम लोग आज़ाद हुए थे तो हमारी जनसंख्या तीस करोड़ थी और आज सत्तर सालों के बाद हम एक सौ तीस करोड़ पे पहुंच चुके हैं। मतलब आज़ादी को सौ साल नहीं हुए पर हम लोगों ने सौ करोड़ की जनसंख्या बढ़ा दी। तो जो जनसंख्या है ना हम लोगों की बहुत ज़्यादा है। अब देखिए जनसंख्या जो है, पर हमारे पास जो संसाधन है ना वो तो सीमित है। भाई हमारे पास जो जमीन थी वो सीमित थी, हमारे पास जो खेती के लिए उत्पादन था वो सीमित था। संसाधन हमारे पास क्या है, सीमित है। संसाधन बिल्कुल भी नहीं बढ़ेंगे, कभी भी संसाधन नहीं बढ़ते। जो प्राकृतिक संसाधन है वो उतने के उतने ही रहेंगे, तो संसाधन हमारे पास सीमित है। तो अब जब संसाधन सीमित है और जनसंख्या दिन पे दिन बढ़ती जा रही है, और अब इस जनसंख्या को क्या होगा, हमें खाने को भी देना होगा, उस जनसंख्या को हमें रोजगार भी देना होगा। जब हम उन्हें खाने को, खाना अवेलेबल नहीं करा पाएंगे, प्रोवाइड नहीं करा पाएंगे, हम उन्हें रोजगार नहीं दे पाएंगे, तो वो क्या होगा, भूखमरी से मरेंगे। तो उनका स्थिति क्या होगी, बहुत खराब होगी। तो जनसंख्या को भी कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। और जनसंख्या अगर बढ़ती गई, लगातार बढ़ती गई, तो देश में एक ही चीज हमें देखने को मिलेगी, वो है गरीबी, गरीबी और गरीबी। गरीबी हमें देखने को मिलेगी। दूसरा एक फैक्टर और भी है कि जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती जाती है, जब जनसंख्या बढ़ती है तो लोग गरीब होते जा रहे हैं। ये बात मैंने जैसे आपको दिखाई यहाँ पर कि गरीब हो रहे हैं। अब वो जैसे जैसे गरीब होते जाएंगे तो ना तो उनको शिक्षा मिल पाएगी, वो शिक्षा से क्या रहेंगे, वंचित रहेंगे, इसलिए हमारा अशिक्षा का जो स्तर है वो भी बढ़ जाएगा। तो हम ना तो शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन हो पाएंगे और ना ही हम लोगों का जो विकास है वो कर पाएंगे। तो प्रति व्यक्ति आय बढ़ना बहुत जरूरी है। अगर जीवन स्तर को बेहतरीन बनाना है तो उसके लिए प्रति व्यक्ति आय का बढ़ना बहुत जरूरी है। पर हमें यह बात ध्यान रखनी होगी कि जो जनसंख्या है वो क्या होनी चाहिए, कंट्रोल होनी चाहिए, जनसंख्या पे रोक लगनी चाहिए, तभी जाकर के हम गरीबी को खत्म कर पाएंगे। जनसंख्या काफी तेजी से बढ़ रही है, यहाँ प्रति व्यक्ति आय कम है, अशिक्षा का स्तर ज्यादा है एवं भाषा, जीवन शैली, संस्कृति की बहुतायत है। जनसंख्या क्या है, काफी तेजी से बढ़ रही है, प्रति व्यक्ति आय कम है। देखिए अब जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि एक ऑफिस है, एक ऑफिस है, उस ऑफिस की जो इनकम है वो है एक लाख रुपए। कितनी इनकम है, एक लाख रुपए। जो मालिक है उसने ये सोच रखा है मुझे जो अपने कर्मचारियों में बांटना है ना, उस एक लाख रुपए को ही बांटना है। अब मान लीजिए कि पहले दस लोग काम करते थे, कितने काम करते थे, दस लोग। अब दस लोगों में क्या हो जाएगा, दस दस हजार रुपए वो बांट देगा तो एक लाख भटके। ठीक है, यहां पर ये जो है ना, ये जो लोग दिखा रहा हूं ये आप जनसंख्या के रूप में देखिएगा, और ये जो यहां पर दिखा रहा हूं वो संसाधनों के रूप में देखिएगा कि संसाधन हमारे पास सीमित है, एक लाख से ज्यादा मालिक देना ही नहीं चाहता, एक लाख ही लास्ट लिमिट है। तो क्या होगा, पहले दस लोगों में बांट रहा था तो दस दस हजार, अब मान लीजिए मैं मान लेता हूं ये बीस लोग हो गए, मतलब जनसंख्या बिल्कुल डबल हो गई, जनसंख्या बिल्कुल डबल हो गई, और बांटने को आज भी मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक लाख है। तो अब मैं कितने कितने बांटूंगा, एक एक में पांच पांच हजार, एक एक में पांच पांच हजार। पहले दस दस हजार बांट रहा था, अब आज पांच पांच हजार बांटूंगा, तो यहां पे तो इनकम बढ़नी चाहिए थी, पर ये तो क्या हो गया, इनकम घट गई। और इनकम घट गई मतलब इनकम गिर गई तो जीवन स्तर गिर जाएगा, गरीबी बढ़ जाएगी, अशिक्षा बढ़ेगी, बेरोजगारी बढ़ेगी। तो जनसंख्या जिस प्रकार से काफी तेजी से बढ़ रही है तो आय भी कम है और अशिक्षा का स्तर ज्यादा है। भाषा, जीवन शैली और संस्कृति की बहुतायत है, ये बात तो हम लोग पढ़ते ही हैं। बहुतायत का मतलब है हमारे पास बहुत ज्यादा है, बहुत विविधता है हम लोगों के पास। तो भाषा, काफी भाषा बोलने वाले लोग, अलग-अलग संस्कृति जीने वाले लोग और अपना जीवन जीने वाले जो लोग हैं वो उनकी बहुत संख्या हमारे पास है। यहाँ पे मैंने एक जनसंख्या को दर्शाने के लिए चित्र दिखाया है कि अलग-अलग समुदाय के लोग यहाँ पे आपको दर्शाए गए हैं। अब प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय या पर कैपिटा इनकम निकाली कैसे जाती है? राष्ट्रीय आय में देश की कुल जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है उसे प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। इसका आकलन निम्न प्रकार से की जाती है। ठीक है, अब मैं इसका आपको फॉर्मूला लिख करके बता देता हूं और जो आपके यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है वही फॉर्मूले में आ जाएगा। तो यहाँ पर यह है कि राष्ट्रीय आय, आपकी जो टोटल राष्ट्रीय आय है उसमें आप क्या करेंगे, कुल जनसंख्या का भाग दे देंगे, कुल जनसंख्या का भाग दे देंगे।
अब जैसे कि उदाहरण के तौर पर अपन मान लेते हैं कि हमारी जो राष्ट्रीय आय है वो कितनी है, एक लाख रुपए। हमारी राष्ट्रीय आय कितनी है, एक लाख रुपए है, और जनसंख्या दस लोगों की है, तो मतलब हर इंसान की प्रति व्यक्ति आय कितनी हो गई, दस हजार रुपए हो गई। हर इंसान की प्रति व्यक्ति आय कितनी हो गई, दस हजार रुपए हो गई। देखिए ये औसत आय है, एवरेज इनकम होती है ये। अब इसमें ऐसा नहीं है कि सब दस हजार ही कमा रहे होंगे, कोई दस भी कमा रहा होगा, कोई आठ भी, तो कोई बीस भी ले रहा होगा एक लाख में से, पर एक औसत एक एवरेज दे दिया कि लगभग लगभग दस हजार रुपये तो सब कमा ही रहे होंगे, इसके आसपास में इससे ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है। तो प्रति व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम जिसे कहा जा रहा है, ये एक एक इंडिविजुअल की, हर इंसान की इनकम को दर्शाता है। और अगर आपसे सूत्र पूछा जाता है, फॉर्मूला पूछा जाता है, तो आप ये लिखेंगे, और इसकी परिभाषा लिखनी हो तो आपको यहां तक की ये परिभाषा लिखनी होगी। राष्ट्रीय आय की गणना, मेजरमेंट ऑफ national income. अब हम जो राष्ट्रीय आय की गणना करते हैं वो कैसे करते हैं, हम कैसे काउंट करते हैं कि भाई national income हमारी कितनी है, प्रति व्यक्ति आय हमारी कितनी है, वो सब कुछ। राष्ट्रीय आय की गणना करने के हमारे तीन विधि होती है, तीन हमारे क्या है मेजरमेंट्स होते हैं। हम उन तीन तरीकों से, तीन मेथड से हम लोग क्या है राष्ट्रीय आय की काउंटिंग कर सकते हैं या कैलकुलेट कर सकते हैं। सबसे पहले होती है उत्पादन विधि। तो पहली उत्पादन विधि और प्रोडक्शन मेथड इंग्लिश में। सेकंड जो हम लोग बात करेंगे वो है आय विधि या इनकम मेथड, और लास्ट वाली जो है उसे हम कहते हैं व्यय विधि या एक्सपेंडिचर मेथड। ओके, ये तीन तरीके हैं, उत्पादन विधि, आय विधि और व्यय विधि। इन तीन तरीकों से हम लोग क्या करते हैं कि जो हमारी राष्ट्रीय आय की गणना होती है वो गणना करते हैं। पर आपको पहले एक दो बातें और समझनी है, वो समझिए और फिर अपन इसको जो मेथड्स है वो समझेंगे। देखिए, अगर किसी भी चीज का जो उत्पादन होता है ना, किसी भी चीज का जो प्रोडक्शन होता है वो तब होता है जब मांग होती है। ये बात आप समझ लीजिएगा, मांग जब होगी ना तभी क्या होगा, उत्पादन होगा। अगर मांग नहीं होगी, अगर डिमांड नहीं होगी तो उत्पादन कभी भी नहीं होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल, आज अगर आप बिहार बोर्ड के बच्चे हमसे जुड़े हुए हो, अगर मान लीजिए बिहार बोर्ड के बच्चे हमसे नहीं जुड़े हुए होते तो क्या मेरे बिहार बोर्ड का कंटेंट पढ़ाने की डिमांड होती? बिल्कुल भी नहीं होती, ठीक है ना। तो अगर डिमांड ही नहीं होती तो फिर हम प्रोडक्शन ही नहीं करते, मैं बिहार बोर्ड की वीडियोस बनाता ही नहीं। क्यों बना रहा हूं, क्यों प्रोडक्शन कर रहा हूं, उत्पादन क्यों किया जा रहा है? क्योंकि आप लोगों की मांग है, आप लोग हमसे जुड़े हो, आपने डिमांड करी कि सर बिहार बोर्ड का जो अलग है वो आप अलग से पढ़ाइए, तो डिमांड होगी तभी क्या होगा, उत्पादन होगा। और जब उत्पादन होगा, ये बात ध्यान से सुनिएगा, उत्पादन होगा तो क्या होगा कि लोगों को रोजगार मिलेगा।
लोगों को रोजगार मिलेगा। अब जैसे आप लोगों ने डिमांड करी, मैंने उत्पादन किया तो मेरे लिए तो क्या है, एम्प्लॉयमेंट हो गया कि हाँ भाई मैं एक वीडियो और बना दूंगा, तो रोजगार बढ़ जाएगा। और जब रोजगार बढ़ेगा तो लोगों के पास क्या होगी, आय बढ़ जाएगी, इनकम बढ़ जाएगी। अब यहाँ से आप उदाहरण दूसरा कर दीजिए, <laughs> ठीक है ना, इस पर मैं खुद को नहीं लाऊंगा। तो रोजगार मिलेगा, लोगों को आय मिलेगी, और आय जब मिलेगी तो लोगों का जीवन स्तर बेहतरीन हो जाएगा, लोगों का जीवन स्तर बेहतरीन हो जाएगा। मतलब ओवरऑल कहीं ना कहीं जो बात है वो घूम फिर करके किस पर आती है, मांग पर आती है। लोगों की डिमांड होना भी बहुत जरूरी है। सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्शन करने से ही कोई मतलब नहीं होता। मान लीजिए अगर मैं वीडियो बना बना करके, बिहार बोर्ड के वीडियो बना बना करके रख देता हूं और आप लोगों की डिमांड ही नहीं होती, हमारे पास बिहार बोर्ड का बच्चा ही नहीं है, तो फिर क्या मतलब है। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट होती है वो होती है डिमांड होती है। डिमांड होने के बाद ही हम क्या है, प्रोडक्शन करना शुरू करते हैं, और प्रोडक्शन के बाद रोजगार मिलता है लोगों को, उनकी आय बढ़ती है और उनका जीवन स्तर बेहतरीन हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोगों की क्या है जरूरत है, मांग की। अब यहां पे देखिएगा हमने क्या करा है, उत्पादन करा है, ओके, उत्पादन करा। जब प्रोडक्शन हुआ, प्रोडक्शन होने से क्या हुआ, लोगों को रोजगार मिला, और रोजगार मिला मतलब क्या होगा, उत्पादन करने के बाद उनको आय मिली होगी, उनको इनकम मिली होगी। जैसे मान लीजिए मैंने आपके लिए वीडियोस बनाए, ठीक है, तो मुझे कुछ इनकम मिली होगी, कुछ पैसा दिया होगा मुझे, ठीक है, तो वो आय मुझे मिल गई। पहले उत्पादन हुआ, उससे आय हुई। या आप ये मान लीजिए कि यहाँ पे जिस भी फैक्ट्री ने प्रोडक्शन करा, उस प्रोडक्शन करने के बाद उसको माल को मार्केट में बेचने का उसका पैसा आया, तो जो भी पैसा अर्जित किया वो आय है, इनकम है। इनकम मेरे पास आई वो कम है, ठीक है, इनकम आय। तो उत्पादन करने के बाद क्या होता है, इनकम आती है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई मजदूर है, एक्स और वाई मजदूर है, इन लोगों को पैसा मिला। अब ये पैसा मिलेगा तो इनको भी तो जीवन में इनकी भी तो कुछ जरूरतें होंगी, घर पे आटा भी लेकर के जाएंगे, बच्चों के लिए कपड़े भी लेकर के जाएंगे। तो अब ये क्या करेंगे, इस पैसे को क्या कर देंगे, खर्चा कर देंगे, खर्चा कर देंगे। अब मैंने क्या बोला था, एक इंसान की इनकम दूसरे के लिए खर्चा होगी और दूसरे के लिए खर्चा पहले वाले के लिए इनकम होगी। ये होता है भाई, मेरी इनकम है दूसरे के लिए खर्चा है, और मेरा खर्चा है तो उसके लिए इनकम होगी। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो अब क्या है, इन्होंने क्या कर दिया, खर्चा कर दिया, व्यय कर दिया। अब ये खर्चा जो हुआ है, अब ये जो खर्चा हुआ है, ये खर्चा घूम फिर करके फिर मार्केट में क्या करवाएगा, फिर उत्पादन करवाएगा। क्योंकि खर्चा होने का मतलब लोग अगर पैसा खर्च कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, वह उस चीज की मांग है, उस चीज की मांग है। खर्चा इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि उस चीज की मांग है, उस चीज की डिमांड है। अगर मुझे रोटी की डिमांड नहीं होगी, मुझे रोटी की जरूरत नहीं होगी, तो मैं बिल्कुल भी आटे पे पैसा खर्च नहीं करूंगा। मुझे अगर कपड़ों की जरूरत नहीं होगी तो मैं कपड़ों पे बिल्कुल पैसा खर्च नहीं करूंगा। लोग अगर किसी चीज पे पैसा खर्च कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, उस चीज की डिमांड है, उस चीज की मांग है। आप कोरोना पीरियड के बाद इलेक्ट्रॉनिक मार्केट को देखिएगा, आप कंप्यूटर की शॉप पर जाइएगा, मोबाइल की शॉप पर जाइएगा, भयंकर भीड़ लगी रहती है। क्यों? क्योंकि आफ्टर द कोरोना पीरियड क्या है, इनकी डिमांड है वो बहुत हाई हो गई है। बच्चे बच्चे को मोबाइल फोन चाहिए, एट्थ क्लास में बच्चा पढ़ रहा नहीं, मेरे ऑनलाइन क्लासेस चलती है उसके लिए मुझे मोबाइल फोन चाहिए, मुझे लैपटॉप चाहिए। तो डिमांड बढ़ी है, और डिमांड बढ़ी है तभी तो उत्पादन बढ़ा होगा, और उत्पादन बढ़ा है तभी तो लोगों का आय बढ़ी होगी। तो आपको ये बात, और ये उत्पादन कब बढ़ा है, जब लोगों की मांग आ रही है।
जब लोगों की मांग बढ़ती जा रही तभी उत्पादन बढ़ेगा। तो हम लोग इन्हीं तीन विधियों से, उत्पादन की विधि से, उत्पादन की विधि से अब क्या होता है कि जो जो हमने टोटल उत्पादन करा, ये उत्पादन करने के लेवल पर हम मेजर कर लेंगे, फिर लोगों को कितनी इनकम मिली उसके मेजर पे, और फिर लोगों ने खर्चा कितना करा उस मेजर पे। इन तीनों लेवल के हिसाब से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम हमारी जो राष्ट्रीय आय है उसकी गणना कर सकते हैं। अब अगर एग्जाम में किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आता है, ये जो फ्लो चार्ट्स मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा में बना करके दिखाता हूं, जैसे ये वाला हो गया है, ऐसे फ्लो चार्ट्स हो गए हैं, पूरा जो राष्ट्रीय आय का परिवेश मैंने समझाया वैसे हो गए। आपको ये बात ध्यान रखनी है स्टूडेंट्स की, एक तो पॉइंट्स में आपका आंसर हमेशा रहना चाहिए। आप कभी भी प्रैक्टिस करते हैं आंसर राइटिंग की तो पॉइंट्स में आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस होनी चाहिए, वर्ड्स को हाईलाइट होने चाहिए और फ्लो चार्ट इनकी आप हैबिट्स बना लें, इनकी आप हैबिट बना लें, तभी आपको सोशल में बेहतरीन मार्क्स मिलेंगे। वैसे तो हमारे बिहार में ये है कि 40 मार्क्स के तो आपके क्या आएंगे, एमसीक्यू आएंगे, और 40 मार्क्स के आपके सब्जेक्टिव आएंगे, तो मतलब पास तो आप एमसीक्यू में ही हो जाओगे। इसलिए मैं आपके लिए एक एक जो वर्ड है वो भी सिलेक्ट कर करके लाता हूँ कि कुछ छूट ना जाए। आप सबसे पहले जानते हैं उत्पादन गणना विधि, सेंसस ऑफ प्रोडक्शन मेथड। राष्ट्र के व्यक्तियों की आय उत्पादन के माध्यम से अथवा मौद्रिक आय के माध्यम से प्राप्त होता है, इसलिए इसकी गणना जब उत्पादन के योग के द्वारा किया जाता है तो उसे उत्पादन गणना विधि, सेंसस ऑफ प्रोडक्शन मेथड कहते हैं। देखिए अब एक एक चीज बहुत अच्छी, राष्ट्र के व्यक्तियों की आय, जो हमारा देश है उसमें जो भी व्यक्ति है उनकी जो आय है उत्पादन के माध्यम से अथवा मौद्रिक आय। देखिए अब आपने जो भी उत्पादन करा, आपने जो भी उत्पादन करा, अब जैसे मैं मान लेता हूं भाई प्राथमिक क्षेत्र है, प्राथमिक क्षेत्र में जो उत्पादन हुआ होगा, टोटल जो उत्पादन हुआ है वो कितनों का हुआ है, 100 करोड़ रुपए का हुआ है। कितने का हुआ है, 100 करोड़ रुपए का हुआ है। मतलब वो मार्केट में जाकर के जो बिका वो कितने का बिका, 100 करोड़ रुपए का बिका। द्वितीय क्षेत्र में कितने का बिका है भैया, 200 करोड़ का। तृतीय क्षेत्र को कितने की हुई है, 300 करोड़ की। तो ये टोटल कितने हो गए, 600 करोड़। तो ये 600 करोड़ हमारी क्या हो गई, राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय भाई उत्पादन करने के बाद जो मार्केट में बेचा गया उससे जो पैसा अर्जित हो, क्या बोला, राष्ट्र के व्यक्तियों की आय उत्पादन के माध्यम से अथवा मौद्रिक आय के माध्यम से प्राप्त हो, तो इसलिए हम उत्पादन के योग को, जो भी उत्पादन हुआ उसका टोटल कर करके हम राष्ट्रीय आय पता लगा लेते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, सेंसस ऑफ प्रोडक्शन मेथड या उत्पादन गणना विधि कहते हैं। यहाँ पे मैंने आपको एक फैक्ट्री की फोटो दिखाई जिसमें इंसान काम कर रहा है और वो उत्पादन किसी चीज का कर रहा है। दूसरा है आय गणना विधि, सेंसस ऑफ इनकम मेथड। जब राष्ट्र के व्यक्तियों की आय के आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है तो उस गणना विधि को आय गणना विधि कहते हैं। अब देखिए, अब जितने भी लोग हैं, अब उन सबकी हमारे पास इनकम की अगर जानकारी होगी कि हाँ भाई इन्होंने इतने पैसे कमाए, इन्होंने इतने पैसे कमाए, तो लोगों की, लोगों की जो आय है उसके सभी को हम क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे, और जोड़ने के बाद हमारी क्या आ जाएगी, राष्ट्रीय आय आ जाएगी। पर देखिए हम इस समस्याओं में पढ़ेंगे अभी कि कुछ परेशानी, जैसे मान लीजिए कोई बच्चा ट्वेल्थ पास कर लेता है, वो ट्वेल्थ पास करने के बाद भी क्या है, घर में बैठ करके 5 बच्चों को पढ़ा रहा है और एक बच्चे से वो हजार हजार रुपये भी ले रहा है, तो वो 5,000 रुपये कमा रहा है। पर वो 5,000 रुपये सरकार को नहीं पता है कि एक किसी कॉलोनी में, एक किसी जगह पे रह करके एक 18 साल का लड़का भी पाँच हज़ार रुपये कमा रहा है तो वो इनकम से बाहर है, वो इनकम से बाहर है। बहुत से जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं वो पैसा कमा रहे हैं पर सरकार को कानों कान तक खबर नहीं है कि लोग इनकम है ले रहे हैं। इसलिए हमारे क्या है कि बेरोजगारी ज़्यादा नजर आती है। तो बेरोजगारी नहीं है इतनी, वैसे है, है पर इतनी भी नहीं है। तो हर इंसान कहीं ना कहीं अपने लेवल पर कुछ ना कुछ कमा रहा है पर वो सरकार तक नहीं पहुँच पाता है, उसकी इंफॉर्मेशन सरकार तक नहीं पहुँच पाती है। व्यय गणना विधि, सेंसस ऑफ एक्सपेंडिचर मेथड। प्राप्त की गई आय व्यक्ति अपने उपभोग के लिए व्यय भी करता है, इसलिए राष्ट्रीय आय की गणना लोगों के व्यय के माप से किया जाता है। राष्ट्रीय आय के मापने की इस प्रक्रिया को व्यय गणना विधि, सेंसस ऑफ एक्सपेंडिचर मेथड कहते हैं। देखो अब लोगों ने क्या है, जो इनकम आई अब उसको खर्चा भी करेगा, हम्म, अब उसको खर्चा भी करेगा। जब वो खर्चा कर रहा है क्या भाई इतना इतना खर्चा हो गया, इतना इतना खर्चा हो गया, मतलब मार्केट में कितना पैसा वापस आ गया है, तो उस हिसाब से भी क्या है वो कैलकुलेट कर लेते हैं, हाँ भाई इतनी लोगों की क्या होगी इनकम होगी। सबसे जो बेस्ट तरीके हैं वो उत्पादन और आय विधि को मैं मानता हूं, क्योंकि व्यय विधि में हम लोग क्या मान रहे हैं कि भाई इनकम जो है हमारी उसमें हम दो चीजें कर सकते हैं, कंजप्शन या इन्वेस्टमेंट या सेविंग। तो उपभोग करने वाले तो आपके पास सामने आ जाएंगे, पर इंसान अगर जो बचा रहा है वो पैसा नहीं आएगा। तो इनकम मेथड ज़्यादा बेटर होते हैं और प्रोडक्शन मेथड भी अच्छा है। व्यय विधि मैंने यहाँ पे एक दिखाया, पर्स में से पैसे जा रहे हैं, खर्चा हो रहा है, और ये बहुत दुखदायी समय होता है जब हम लोग पर्स में से पैसा निकालते हैं। मूल्य योग विधि, census of value added method. ये देखिए मूल्य योग विधि अगर आप बात करेंगे प्रोडक्शन मेथड में आ जाता है, उत्पादन विधि में ही आ जाता है। उत्पादित की हुई वस्तुओं का मूल्य विभिन्न परिस्थितियों में व्यक्तियों के द्वारा किए गए प्रयास से बढ़ जाता है। ऐसी स्थिति में राष्ट्रीय आय की गणना को मूल्य योग विधि कहते हैं। अगर कुछ व्यक्तियों के द्वारा कुछ विशेष प्रयास किए गए हों और उन प्रयासों के कारण क्या हो गया कि उसकी जो वैल्यू है वो ज़्यादा वैल्यू बढ़ जाती है, उसके दाम बढ़ जाते हैं, तो क्या होता है वो मूल्य योग विधि में आ जाता है। व्यावसायिक गणना विधि, सेंसस ऑफ ऑक्यूपेशन मेथड। अंत में व्यावसायिक संरचना के आधार पर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। व्यावसायिक आधार पर की गई गणना को व्यावसायिक गणना विधि कहते हैं। अब फाइनली लास्ट में आकर के क्या करा जाता है कि व्यवसाय के हिसाब से, व्यवसाय के हिसाब से, ऑक्यूपेशन के हिसाब से, ऑक्यूपेशन के हिसाब से देखा जा सकता है कि भाई जैसे मान लीजिए कि जो प्राथमिक क्षेत्र वाले हैं उनका टोटल कितना पैसा आया है, द्वितीय क्षेत्र वालों का कितना आया है, तृतीय क्षेत्र वालों का कितना आया है, या पे से मान लीजिए डॉक्टर्स ने कितना कमाया है, टीचर्स ने कितना कमाया है, इन सब के तरीकों से हम लोग निकाल करके फाइनली फिर एक क्या है जो राष्ट्रीय आय है वो देश के सामने रख देते हैं। ये हमारा राष्ट्रीय आय का जो गणना का तरीका है वो आ जाता है। अब राष्ट्रीय आय की गणना में क्या-क्या कठिनाई आती है, तीन है आंकड़ों को एकत्र करने की कठिनाई। सबसे पहले तो जो हमारे पास आंकड़े हैं ना उनको एकत्र करने को, उनको कलेक्ट करने में क्या है काफी डिफिकल्टी आती है। दोहरी गणना की संभावना, हम डबल काउंटिंग कर लेते हैं, ये भी समझेंगे। मूल्य के मापने में कठिनाई और मूल्य को मापने में हमारी कठिनाई आ सकती है। ये मैंने एक तस्वीर दिखाई है, ये चैलेंज के रूप में, कठिनाई के रूप में कि परेशानी है, कठिनाई है, उनको गणना करते समय पर हम कठिनाइयों को भी क्या है ओवरकम कर जाएंगे। सबसे पहले आंकड़ों को एकत्र करने में कठिनाई या डिफिकल्टी इन कलेक्टिंग डेटा।
पूरे देश के लोगों की आय को हम उत्पादन के रूप में या उसकी आय के रूप में आंकते हैं और इस आंकड़ों को एकत्र करने में अनेक कठिनाइयां आती हैं। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक ट्वेल्थ के बाद बच्चा अगर पांच बच्चों को पढ़ा रहा है, वो पांच हजार की इनकम गुप्त है, सरकार को पता ही नहीं, उसका डे-, उसका डेटा ही नहीं है, आंकड़े ही नहीं है सरकार के पास। बहुत से लोग कहीं काम कर रहे हैं, छोटे-छोटे काम कर रहे हैं, पाँच पाँच दस दस हजार रुपए कमा रहे हैं, वो इनकम जा ही नहीं रही है सरकार के पास। सरकार उस पर टैक्स नहीं मांग रही, पर एटलीस्ट पता तो होना चाहिए ना कि भाई लोग इतना पैसा कमा रहे हैं, लोग इतना पैसा कमा रहे हैं। तो वो जो डेटा कलेक्शन में है ना, उसमें बहुत प्रॉब्लम आती है। गवर्नमेंट जो ऑफिशियल्स है, सरकारी कर्मचारी है, उनकी तो क्या होती है, पूरी एक पे स्लिप बनती है, सरकारी बना करके भेजती है, तो उनके पास पता होता है भाई हम इसको महीने के पचास हज़ार रुपये दे रहे हैं, चार हज़ार हम इसका टैक्स काट लेंगे, बाकी इसके जो भी हो वो पैसे चले जाएंगे। तो यहाँ पर उनके तो पूरा डेटा है सरकार के पास। जो प्राइवेट में जो लोग काम कर रहे हैं उसका क्या है, उनकी पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो सरकार तक नहीं जा पाती है। यदि सही आंकड़े उपलब्ध नहीं हो तो राष्ट्र के विकास की सही स्थिति नहीं प्राप्त होती है। और अब आंकड़े सही नहीं होंगे, ठीक है, अब हमें मतलब लोगों का पता ही नहीं चला कि लोग इतना पैसा कमा रहे हैं, अगर वो नहीं पता चलेगा तो हमें क्या होगा, हमें लगेगा ना यार हमारा देश तो विकास कर ही नहीं रहा है, हम जहाँ पहले खड़े थे वहीं आज खड़े हैं। और फिर हमें कुछ ऐसे नोटबंदी वाले एक्शन लेने पड़ेंगे, फिर तो गंगा माता में ही नोट बहाए जाएंगे, लोग जला देंगे। तो इतना मतलब समझ में नहीं आता लोग क्यों पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, कहाँ लेकर के जाएंगे। खुद की मेहनत का कमाया हुआ पैसा में सच में एक जो आनंद होता है ना, वो आनंद ही अलग है। और ये मतलब पर्सनल एक्सपीरियंस मैं कहता हूँ कि हम जब माँ बाप के पैसों पे हम कोई काम करते हैं ना, तब ऐसा लगता है अरे यार क्या है, सौ रुपये उड़ा दो, हज़ार रुपये उड़ा दो, क्या जाता है। पर जब से सच में मैं पर्सनली जब से हम लोग अर्न करने लगे ना, हम एक कचौरी भी खाने में सोचते हैं कि यार दस रुपये की कचौरी आएगा, क्यों पैसा खर्च करें, तो उसका एक मज़ा ही अलग होता है। हम घर जाते हैं, एक अलग ही रेस्पेक्ट होता है, <laughs> रेस्पेक्ट लेवल अलग ही होता है। तो एक खुद का मेहनत से कमाया पैसा बहुत ही अलग है। बाकी चाहे आप कितना ही काला धन कमा लीजिए, कोई मतलब नहीं है। दोहरी गणना की संभावना, पॉसिबिलिटी ऑफ डबल काउंटिंग। पूरे राष्ट्र के लोगों की उत्पादन अथवा आय के आंकड़ों को एकत्र करना सहज नहीं है। सहज नहीं का मतलब इजी नहीं है, इतनी आसानी से हम इकट्ठा नहीं कर सकते। भौगोलिक, भौगोलिक मतलब फिजिकल और मानवीय संसाधन, ठीक है, की संरचना ऐसी होती है कि कभी-कभी एक ही आय या उत्पाद को दो स्थानों पर अंकित कर दिया जाता है, जिस कारण वास्तविक आय से आय दिखने लगती है। ठीक है, अब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ को दो बार काउंट कर लिया गया, ठीक है, कोई चीज़ को दो बार काउंट कर लिया जाता है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, जैसे मान लीजिए चाय का उदाहरण अपन लोग लेते हैं। मैंने पाँच रुपये की चाय ली, ठीक है, मैंने एक पाँच रुपये की चाय ली। इस पाँच रुपये की चाय में दूध की कॉस्ट भी मिली हुई, दूध जो लगा, पानी की कॉस्ट भी है, चाय पत्ती की भी कॉस्ट भी है, वो सब कुछ है। परंतु अब मैं यहाँ पे पाँच रुपये ये कर करके ये बोल दूं भाई दो रुपये दूध के भी हैं इसमें, तो ये तो सात रुपये। अब दूध हमने दो बार काउंट कर लिया, एक बार इसमें और एक बार अलग से, तो इस प्रकार से क्या है, दो दो बार क्या हो जाती है, गिनती आ जाती है, गिनने में आ जाता है। तो हम भौगोलिक कंडीशन में मान लीजिए किसी इंसान की इनकम को हमने पहले एक जगह पे भी काउंट कर लिया, फिर दूसरी जगह भी काउंट कर लिया, तो काउंटिंग करने में क्या हो जाती है, कभी कभार प्रॉब्लम हो जाती है। जो अगर प्रॉब्लम हो जाएगी तो फिर वो क्या है, सच में ही प्रॉब्लम है, फिर हमें सही एग्जैक्ट डेटा नहीं पता चलेगा। हमने दो लोगों की इनकम एक ही इंसान की इनकम दो बार काउंट कर ली, मतलब किसी की दस हजार इनकम थी, वो पहले दस और फिर वापस हमने दस जोड़ ली तो क्या हो गया बीस हजार। तो यहाँ पर तो जो राष्ट्रीय आय है वो अधिक दिखाएगा, तो ये तो गलत है भाई। डेटा सही होना चाहिए ना, जो आंकड़े हैं वो तो बिल्कुल सही होने चाहिए, ना ज्यादा और ना कम, तो थोड़ी सी दोहरी गणना की संभावना होती है। मूल्य के मापने में कठिनाई, difficulty in measuring the value. बाजार की स्थिति में प्राय हम ये देखते हैं कि एक ही वस्तु का कई व्यापारिक स्थितियों से गुजरने के कारण उस वस्तु के मूल्य में विभिन्नता आती है। अब यहाँ पर क्या है कि अगर कोई चीज फैक्ट्री से निकल रही है, कोई भी चीज होती है, कोई भी वस्तु जब फैक्ट्री से निकलती है, जैसे हम ये मानते हैं कि मान लीजिए कोई एक मोबाइल फोन है, जब वो फैक्ट्री से बन करके निकला वो आठ हज़ार का निकलता है। इस आठ हज़ार में ये मान लीजिए टैक्स मिला हुआ है, <coughs> सरकार को जो टैक्स दिया गया है वो टैक्स मिला हुआ है। अब इस आठ हज़ार में से क्या होगा, पहले तो जो बड़े-बड़े होलसेलर्स हैं उन तक पहुंचाया जाएगा। तो उस होलसेलर तक पहुंचाने के लिए क्या होगा, हर फोन पे पाँच सौ रुपये मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आ जाएगा <laughs> वहां तक पहुंचाने का। कितने हो गए भैया, साढ़े आठ हज़ार, साढ़े आठ हज़ार। फिर वो होलसेलर जो अपने शहर में जो छोटे-छोटे रिटेलर्स हैं उन तक पहुंचाएगा, तो फिर मान लीजिए उसमें खर्चा तीन सौ रुपये का परिवहन का, मतलब ट्रांसपोर्टेशन का आ जाएगा आठ हज़ार आठ सौ। ओके, आठ हज़ार आठ सौ। अब ये आठ हज़ार आठ सौ ये आ गए। उसके बाद क्या होगा, जिस रिटेलर के पास आइए, मतलब मान लीजिए मेरी दुकान है, मेरे पास ये सारे मोबाइल फोन्स आ गए। अब मेरे पास जब आए आठ हज़ार आठ सौ, मतलब मैंने पे कितने कर दिया, आठ हज़ार आठ सौ तो मैंने पे कर दिए। अब कम से कम मैं भी तो ये चाहता हूँ ना कि यार हज़ार रुपये का तो प्रॉफिट होना चाहिए, इतनी माथा पच्ची करूंगा, उसको फोन खोल करके दिखाऊंगा, देख भाई ये ये फीचर्स है। तो मैंने कितना है टोटल कितने हो गए, नौ हज़ार आठ सौ। ओके, नौ हज़ार आठ सौ। अब नौ हज़ार आठ सौ और मुझे भी अपनी लेबर को भी पैसा देना है, उनको भी खर्चा देना है, ठीक है, जो मेरे साथ काम करेंगे उनको भी। तो इसके कर करके मैं ये और कह देता हूँ कि भाई मैं इस पर बारह सौ रुपये और बढ़ा देता हूँ, तो मेरे कितने हो गए ग्यारह हज़ार, <laughs> ग्यारह हज़ार और पाँच सौ रुपये इस बात के कि भाई अगर कस्टमर को पता है उसको ग्यारह बोलोगे तो साढ़े दस में लेके जाएगा, इसलिए पहले से साढ़े ग्यारह बोल दो तो साढ़े ग्यारह। अब कोई आ गया वो साढ़े ग्यारह में ले जाता तो बहुत बढ़िया बात, और ग्यारह तक ले गया तो भी बढ़िया बात। जिसकी कॉस्ट आठ हजार थी वो कितने में बिक रहा है मार्केट में, साढ़े ग्यारह में बिक रहा है, साढ़े तीन हजार का डिफरेंस आ गया। तो यहाँ पर यही तो बात है कि मूल्य के मापने में कठिनाई, जो आठ हजार का तो साढ़े ग्यारह में बिक रहा है। और ये क्यों हुआ है, क्योंकि काफी कई व्यापारिक स्थितियों से, विभिन्न स्थितियों से क्या है वो गुजरता है, तो उसमें क्या हो जाता है, डिफरेंस आ जाते हैं। ये डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। वस्तु की कीमत की विभिन्नता इसलिए होती है कि विक्रेताओं के एक वर्ग से दूसरे वर्ग तक, मतलब जैसे मान लीजिए होलसेलर से किस तक पहुंच रहा है, रिटेलर तक पहुंच रहा है। मेन जो मालिक है जिसने बनाई है सामान, वहां से लेकर के मान लीजिए होलसेलर तक पहुंच रहा है, वहां तक। ये खर्चा किस किस का है, यातायात का खर्चा, परिवहन का यहाँ से वहां ले जाने का, विक्रय व्यवस्था, विज्ञापन का खर्चा, वो बिल्कुल एडवर्टाइजमेंट भी तो कराएंगे तो उसका भी तो खर्चा जोड़ेंगे, और विक्रेताओं की मुनाफे की राशि उसमें जुड़ जाती है। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया कि भाई हजार रुपये मुझे प्रॉफिट होना चाहिए, बारह सौ मेरे मजदूर की और पाँच सौ रुपये मैं एक्स्ट्रा ले रहा हूँ, तो ये सारी राशि इसमें जुड़ जाती है। इस कारण क्या है, मूल्य में भी हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। तो अब बात करते हैं विकास में राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय का योगदान, कि अगर राष्ट्र का विकास हो रहा है तो उसमें राष्ट्रीय आय का और प्रति व्यक्ति आय का क्या योगदान है। यहां पर हमें यह बात समझने की जरूरत है कि राष्ट्रीय विकास होगा कैसे।
राष्ट्रीय विकास होगा कैसे? इसके लिए में दो चीजों की बहुत अति आवश्यकता होती है। एक तो लोगों की उत्पादकता बढ़ाने की, उत्पादकता, उत्पादकता का मतलब क्या होता है, जो उनकी उत्पादन करने की क्षमता होती है ना, वो बढ़नी चाहिए। तो लोगों की उत्पादकता बढ़नी चाहिए। मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि आज आप किसी 25-30 साल के युवा से काम कराइए और एक आप 60-65 साल के युवा से काम कराइए, तो जो 25-30 वाला है ना वो थोड़ा फुर्ती से काम करेगा, वो एक दिन में 10 यूनिट, कोई 10 चीज़ बना देगा, और जो 60-65 साल वाला है वो 5 ही यूनिट बना पाएगा। तो उत्पादकता, प्रोडक्शन जो कैपेसिटी है वो किसकी ज़्यादा है, युवा वालों की ज़्यादा है। तो यहाँ पर क्या है, लोगों की उत्पादकता बढ़नी चाहिए। लोगों की उत्पादकता बढ़ने का मतलब क्या है, उत्पादन भी बढ़ेगा, उत्पादन भी क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो लोगों, लोगों की उत्पादकता बढ़ाना हमारे लिए बहुत जरूरी है। और दूसरा, जो प्रति व्यक्ति आय है, लोगों की जो इनकम है वो बढ़ना बहुत जरूरी है। प्रति व्यक्ति आय बढ़ना जरूरी है। क्यों जरूरी है? प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी मतलब लोगों का जीवन स्तर सुधरेगा, और लोगों का जीवन स्तर सुधरने का मतलब यह है, अगर हर इंसान सक्षम है, हर इंसान के पास अच्छा पैसा है, वो हर मूलभूत आवश्यकताओं की चीजें खरीद पा रहा है, तो वो जीवन अच्छा है उसका। और जब लोग, देश के लोग सुख में जी रहे हैं तो वो देश ऑफकोर्स ही बात है वो विकास ही कर रहा है, उसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। तो लोगों का विकास हो रहा है मतलब राष्ट्र का भी विकास हो रहा है। तो ये दो चीजें बहुत जरूरी है, लोगों की उत्पादकता बढ़ाना मतलब उत्पादन बढ़ेगा, और प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति आय बढ़ाना। अब आप बात करते हैं कि अगर विकास की क्रिया जो होगी, विकास की क्रिया में यही दो चीजें इंपॉर्टेंट आ जाएंगी कि भाई आप ये उत्पादन बढ़ा दीजिए और उनकी प्रति व्यक्ति आय बढ़ा दीजिए, तो इससे क्या हो जाएगा, राष्ट्र का ऑटोमेटिकली विकास हो जाएगा, राष्ट्र का विकास हो जाएगा। अब लोगों की उत्पादकता कैसे बढ़ाई जा सकती है? लोगों की उत्पादकता सबसे पहला तो उनको बेहतरीन स्वास्थ्य सुविधाएं देकर करके हेल्थ फैसिलिटीज अच्छी मिलनी चाहिए, वो स्वस्थ रहेंगे ना, एक अच्छा शरीर ही अच्छा काम कर सकता है। जो शरीर बीमार रहता है वो क्या काम करेगा। तो स्वास्थ्य जो हेल्थ फैसिलिटीज है वो अच्छी होनी चाहिए, और शिक्षा बेहतरीन होनी चाहिए। शिक्षा ऐसी मिलनी चाहिए जिससे कि वो उत्पादकता बढ़ा सके, ना कि बल्कि खुद को सुस्त और आलसी जीवन बना करके जीवन जीता रहे। तो विकास में जो है राष्ट्रीय एवं प्रति व्यक्ति आय का क्या योगदान होता है, पूरा आप देखिए, पूरा डिपेंड ही सब कुछ जो करता है वो आय पर ही करता है। और आय ऐसा मापदंड है जिसके आधार पर तो हम ये कह रहे हैं कि गोवा बहुत अमीर राज्य है और बिहार और उड़ीसा जो है वो पिछड़े में हैं। हम कह रहे हैं कि अमेरिका बहुत विकसित है, भारत अभी विकासशील है। किस आधार पर कह रहे हैं ये सब हम लोग आय के आधार पर ही तो कह रहे हैं। किसी भी राष्ट्र की संपन्नता अथवा विपन्नता वहां के लोगों की प्रति व्यक्ति आय या संयुक्त रूप से सभी व्यक्तियों के आय के योग जिसे राष्ट्रीय आय कहते हैं के माध्यम से जाना जाता है। तो अगर किसी भी देश की राष्ट्र की जो संपन्नता होती है, संपन्नता का मतलब क्या है कि संपन्न है, उनका सब कुछ है, और विपन्नता का मतलब कुछ भी नहीं, गरीब है, ठीक है। तो यहाँ पर अमीर अथवा गरीबी जो हम कह सकते हैं, तो वो हम कैसे पता लगा सकते हैं, प्रति व्यक्ति आय से, या ये जो एक एक इंडिविजुअल की इनकम है उन सबको संयुक्त रूप से हम लोग मिला लेंगे, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, राष्ट्रीय आय कहते हैं, उससे ही हम लोग पता लगा सकते हैं। तो राष्ट्रीय विकास कब होगा, जब हम ये जो इनकम है वो दिन पे दिन बढ़ती ही जाएगी।
प्रत्येक देश अपने अपने तरीके से विकास की योजना बनाती है, जिसका लक्ष्य राष्ट्र के उपलब्ध साधनों की क्षमता को बढ़ाकर अधिक आय प्राप्त करना होता है। तो हर देश अपने देश के हिसाब से योजनाएं बनाता है, हमारे देश में किस चीज़ को पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए उस हिसाब से योजना बनाता है, और योजना इस हिसाब से बनाता है कि जिससे क्या हो, जो उपलब्ध साधन है, जो उपलब्ध संसाधन है, उनकी क्षमता, उनकी कैपेसिटी बढ़ा करके ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो, आय कमा सके, ज़्यादा से ज़्यादा इनकम वो लोग कमा सके। इसी तरह शिक्षा पर खर्चा करता है, विज्ञापन पर, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में पूंजी विनियोग के द्वारा रोजगार का सृजन किया जाता है, जिससे लोगों की आय में वृद्धि होती है। तो शिक्षा को अच्छा करता है, विज्ञान को अच्छा करता है, प्रौद्योगिकी की टेक्नोलॉजी बेहतर लाता है, पूंजी विनियोग, इन सब में क्या करता है, पैसा लगाता है, विनियोग इन्वेस्टमेंट खर्चा करता है, और इन सबसे फिर क्या होगा, अच्छा रोजगार उत्पन्न होगा, रोजगार अच्छा उत्पन्न होगा तो लोगों को बेहतरीन आय मिलेगी। यहाँ पे एक स्कूल को दर्शाने के लिए है कि शिक्षा की बात हुई तो दोनों जो बच्चे हैं स्कूल जा रहे हैं, और ये पूरा आपका जो शिक्षण सामग्री है वो सारी यहाँ पर रखी हुई। आर्थिक विकास करने के लिए मुख्य रूप से उत्पाद तथा आय में वृद्धि की जाती है। उत्पाद तथा आय में वृद्धि की जाती है। उत्पाद क्या बोल रहे हैं, प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट में वृद्धि होनी चाहिए। और ये प्रोडक्ट कब होगा, जब उत्पादन आपका होगा, ठीक है, जब आपको उत्पादन बढ़ेगा तभी तो प्रोडक्ट आएंगे, ठीक है, उत्पादन होने से पहले प्रोडक्ट कहां से आ जाएगा। और ये उत्पादन कब अच्छा होगा, जब आपके देश के लोगों की उत्पादकता बहुत बढ़िया है, वो बहुत ज्यादा काम करते हैं, बहुत मेहनती हो तभी तो हो पाएगा। और ये उत्पादकता उनकी कब अच्छी होगी, जब उनको बेहतरीन शिक्षा स्वास्थ्य व्यवस्था मिलेंगी, ठीक है, और जब उत्पादन अच्छा हो जाएगा तो उनकी इनकम खुद पे खुद ही बेहतरीन हो जाएगी। राष्ट्रीय आय वास्तव में देश के अंदर पूरे वर्ष भर में उत्पादित शुद्ध उत्पत्ति नेट प्रोडक्ट को कहते हैं, लेकिन उत्पत्ति में वृद्धि तथा तभी होगी जब उत्पादन में अधिक श्रमिकों को लगाया जाए। शुद्ध उत्पत्ति की बात कर रहा है, नेट प्रोडक्ट की बात कर रहा है। यही बात मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में बता दी थी। NNPFC net national product, शुद्ध राष्ट्रीय जो उत्पाद है वही हमारी राष्ट्रीय आय होती है, ठीक है, तो वही बात कही है। और अब जो टोटल उत्पत्ति में वृद्धि होगी, जब हम हमारे उत्पादन में वृद्धि करेंगे, और वो उत्पादन में वृद्धि कब होगी, जब ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को क्या है, मजदूर लगाएंगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम लोग रोजगार देंगे तभी क्या होगा, उत्पादन में भी वृद्धि होगी। पर यह बात ध्यान रखेगा, उत्पादन भी तभी करना शुरू होगा जब उसकी मांग होगी, उसकी डिमांड होगी। जैसे कि मैंने आपको बोला, अगर बिहार बोर्ड के बच्चे नहीं होते तो ये बिहार बोर्ड के वीडियोज नहीं बन रहे होते। आपकी मांग है, आपकी डिमांड है, तभी प्रोडक्शन हो रहा है। मांग के पहले कभी भी प्रोडक्शन या उत्पादन नहीं होता। तो सबसे पहले मांग बहुत जरूरी है। इस प्रकार जैसे जैसे उत्पादन में वृद्धि होगी वैसे वैसे बेरोजगार लोगों को अधिक रोजगार मिलेगा, फिर श्रमिकों का वेतन बढ़ेगा, उनकी आय बढ़ेगी और उनका जीवन स्तर पूर्व की अपेक्षा बेहतर होगा। ये तो मैं चार्ट आपको चैप्टर वन से समझाते हुए आ रहा हूँ, और आज से नहीं, मैं पिछले कई सालों से यही चार्ट पे economics शुरू करता हूँ, इसी पे खत्म कर देता हूँ। इस प्रकार प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होने से व्यक्तियों का विकास संभव हो सकेगा। यदि इस प्रकार राष्ट्रीय आय के सूचकांक में वृद्धि होती है तो इससे लोगों के आर्थिक विकास में अवश्य ही वृद्धि होगी। तो यह आप ये सिर्फ इतनी सी बात कहना चाहता है कि लोगों के प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होगी तब लोगों का जो विकास है वो संभव है, वो हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि आय बढ़ने पर ही क्या है, फिर इंसान सारी सुख सुविधाएं ले सकता है और अपने जीवन को बेहतर बना सकता है।
राष्ट्रीय आय में केवल उन्हीं सेवाओं को शामिल किया जाता है जिन्हें मुद्रा के रूप में आंका जाता है अथवा जिनके लिए भुगतान किया जाता है। जिन सेवाओं के लिए भुगतान नहीं किया जाता उनकी गणना राष्ट्रीय आय में नहीं की जाती। ठीक है, ये बात तो हम लोग पढ़ रहे हैं, मतलब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना सा कहना चाहता है जो आर्थिक क्रियाएं हैं उन्हीं को ही जोड़ा जाएगा, जो आर्थिक क्रियाएं हैं उन्हीं को ही जोड़ा जाएगा, गैर आर्थिक क्रियाओं को नहीं। मैंने यहां पर पढ़ाया, यहां से जो पैसा कमा रहा हूं वो जोड़ा जाएगा, पर मैं घर पे जाकर के अपने भतीजे को पढ़ाता हूं वो नहीं, वो गैर आर्थिक क्रिया है। एक माता अपने बच्चों के लिए घर पे खाना बनाती है वो नहीं जोड़ा जाएगा, परंतु जो एक वही माता किसी हॉस्टल में, रेस्टोरेंट में जाकर के खाना बनाती है और वहां से पैसा कमा करके लाती है वो जुड़ेगा। तो जिनका भुगतान किया जा सकता है, जो मुद्रा के फॉर्म में आका जा सकता है, उसी को ही राष्ट्रीय आय में गिना जाता है। यहाँ पे मैंने मुद्रा गांधी जी की दिखाई है, पचास रुपए वाले नोट। जिस अनुपात में राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही हो उस अनुपात में या उससे अधिक अनुपात में यदि जनसंख्या में वृद्धि हो रही हो तो समाज का आर्थिक विकास नहीं बढ़ सकता। अब देखिए इन्होंने क्या बोला, राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो, राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही है, बिल्कुल हो रही है, पर उससे ज्यादा, उससे ज्यादा डबल जो वृद्धि है वो किसमें हो रही है, जनसंख्या में हो रही है, तो विकास होगा ही नहीं, विकास होगा ही नहीं। भाई आपकी इनकम जो है वो पचास रुपए हुई, आपकी इनकम पचास रुपए और बढ़ लोग गए सौ, तो फिर क्या फायदा क्या? या तो ये बराबर भी होना तो भी एक बार हम लोग सोच सकते हैं। और राष्ट्रीय आय ज्यादा और जनसंख्या की जो बढ़ने की दर है वो कम रहे तो ही विकास संभव है। चंद परिस्थितियों को छोड़कर यदि राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है तो समाज के आर्थिक विकास में वृद्धि होगी तथा राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में कमी होने से समाज के आर्थिक विकास में भी कमी होगी। यहाँ पे ये बात स्थिति है कि कुछ स्थितियों को हम छोड़ दें तो बात एक अलग है, बाकी जब जब क्या होगा राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी तो समाज का विकास होगा, और जब जब राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय गिरेगी तो समाज का जो विकास का स्तर है वो भी गिरेगा। इसी के साथ जो हमारा चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। हम नेक्स्ट लेक्चर में प्रश्नावली जानेंगे और प्रश्नावली के साथ इस जो चैप्टर के जो आपके दिमाग में क्वेश्चन उठते हैं वो क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो जाएंगे और ये चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। ओके my dear students, और बाकी नेक्स्ट लेक्चर में जानते हैं और फिर इसका नेक्स्ट चैप्टर शुरू करेंगे। आप अच्छे से पढ़ते रहे, मेहनत करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।